नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली टेस्टी सी रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि हम बनाएंगे बचे हुए चावल से। जी हाँ, leftover rice recipe तो बहुत ही इंस्टेंट बनके तैयार होंगे और बहुत ही ईजी है इसको बनाना। तो आप इसे इवनिंग स्नैक में बना सकते हैं या फिर ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। बहुत अच्छी लगेगी खाने में और बच्चे भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं इसको। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। बहुत आसान है इसे बनाना। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी चावल लिए हैं जो कि पहले से बचे हुए हैं, यानी कि बॉयल्ड चावल हैं, और उनको उसमें डाल लिया मैंने दो से तीन चम्मच के आसपास बेसन और नमक, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, गरम मसाला और धनिया पाउडर और थोड़ा सा एक चुटकी जीरा। तो नॉर्मल जो भी मसाले हमारे घर में होते हैं हमने वो इसमें डालने हैं। और अब इसमें मैं एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ, यानी कि जो आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इससे, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने डाला है इसमें एक चम्मच मक्की का आटा। तो मक्की का आटा डालना ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, पर मक्की का आटा डालने से बहुत अच्छा कुरकुरा टेस्ट आएगा इसमें और बिल्कुल टिक्की एकदम करारी टिक्की जैसी बनेगी। और इसमें चाहे तो आप आलू वगैरह या वेजेस भी डाल सकते हैं, बट मैं इसे बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट से बना रही हूँ, बिल्कुल सिंपल तरीके से, जो बहुत जल्दी बन जाएगा। और इसलिए मैंने बस इतने ही इंग्रेडिएंट इसमें डाले हैं। और अब मैंने एक तवा लिया है, उस पर डाल दिया है तेल, गर्म होने रख दिया है। तो यहाँ पर आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे कोकोनट ग्राउंडनट ऑयल लिया है और आप चाहे तो कोई भी ऑयल ले सकते हैं। और अब बस अब इसको अच्छे से मिक्स करना है हमने मिक्सचर को, और थोड़ा सा इसमें पानी डालना है हल्के हाथों से, और इसको मिक्स करते हुए अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डालना है हमने इसमें। और जितने में अच्छे से बाइंड होने लग जाए उतना ही हमने इसे पानी डालना है। तो आप यहाँ पर पैन भी ले सकते हैं या कढ़ाई भी ले सकते हैं। और तेल को मैं गर्म होने दूंगी। और यहाँ पर देख लेंगे टिक्की हमारे अच्छे से बाइंड हो रही है, बन रही है। तो इतना ही हमने इसको बना मिक्स करना है बस। अब इसके अच्छे से हथौली में इस तरह रख के और आराम से इसकी टिक्की बन रही है और चिपक भी नहीं रहा है, बिल्कुल आराम से बन रहा है ये। तो इस तरह से अच्छे से शेप देते हुए हमने इस सारी टिक्कियाँ तैयार करनी है। देखिए कितनी अच्छी शेप आई है इसकी। और बस अब इसको तेल में अच्छे से हमने इस तरह से रखना है आराम से, और सारी टिक्कियाँ इसी तरह से तैयार कर लेनी है हमने। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो please like, subscribe and comment ज़रूर करना था और बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरी हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और मैं आपके लिए इसी तरह अच्छी अच्छी रेसिपीज़ और व्लॉग्स लेके आती रहती हूँ। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना इसको और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा ये इंस्टेंट रेसिपी। और देखिए बहुत आसानी से टिक्कियाँ बन रही है। और गैस का फ्लेम अभी हमने यहाँ पर मीडियम रखना है। जब तक हम सारी टिक्की बनाएंगे तब तक हम मीडियम फ्लेम में ही गैस को रखेंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम हाई करेंगे जब हमारी सारी टिक्की बन जाएगी।
और इस तरह मैं सारी टिक्कियाँ तैयार कर लेती हूँ। आप इस टिक इन टिक्कियों को चा हरी चटनी, सॉस, टमाटो केचप या फिर और बस इनको सबको मैंने रेडी कर लिया है। और अब इनको अच्छे से इस तरह से दोनों तरफ से सेलो फ्राई करते हुए अच्छे से दोनों तरफ से फ्राई करते हुए, तो आराम से हमने इसको अलट पलट के दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई करना है। और बहुत आसानी से पलट भी जा रहे हैं और इनको बनाना बहुत आसान है। तो अच्छे से हमने इसे अलट पलट के दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो हमारा इवनिंग स्नैक के लिए बहुत अच्छा है ये और बच्चे भी बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे इसे। तो ये देखिए अच्छे से ऐसे एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, फिर हम इसको पलटेंगे। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है। तो एक तरफ से जब ब्राउन होने लग जाए तब हम इनको पलटेंगे और दोनों तरफ से हमने इसे अच्छी तरह से अलट पलट किसी तरह से पकाना है। और हमारी क्रिस्पी करारी leftover rice tikki ready हो जाएगी, या राइस cutlet भी बोल सकते हैं हम इनको। और इनको हल्के हल्के से इस तरह से हम प्रेस भी कर सकते हैं ताकि अंदर से अच्छे से कुक हो जाए। और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर ही ये बनके तैयार हो जाए, क्योंकि राइस हमारे पहले से कुक हैं। और बस इसको हमने हल्का सा इस तरह से कुक करना है। तो ये देखिए इनका कलर चेंज होने लग गया है। तो अब ये हमारी बिल्कुल रेडी है। और अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ प्लेट में और कर देती हूँ उनकी प्लेटिंग। ये देखिए निकाल लिया मैंने प्लेट में और सर्व कर लिया इनको टमाटो सॉस के साथ।